okay so hello and good evening to all of you guys welcome to the janik education this is Robin Jagad here your electrical faculty but effort mujhe comment section पर जल्दी से बता दीजिए am I audible to everyone for a summer late okay sorry for that okay or करते हैं हम अपना session start करते हैं so थोड़ा सा लेट हो गया और एक्टिली अरेंज करने में वह लग गया था कोश्चंस इधर के उधर हो गया पूरे ठीक है तो उनको अने सेट करने में वापस लग गया था ओक है अचली चालू करते हैं ज्यादे ज्यादे सेशन को शेर कर दीजिए छोटा सा सेशन होगा बस ये बताने के लिए आज मैं सेशन के कि लिए हूं कि कल से हम स्थार्ट करने जारे है डाटिस ऑल संथिंग इंपोर्टन जो आप लोगों के लिए बहुत ऑी इंपोर्टनस बंसकता है थी कह और डिमने देखो बहुत बार आते चीज को जिकर कर लिया अब Siakal जो हमारा electrical material है तो इसका मैं schedule कर वा लिया आपिजाए देख भी सकते है है तो इंडेफ स्थी मुंटाल का मैंने schedule कर लिया तो उसको ठीच है उसके लिए सबको उटेंड करना जरूरी है जिनके जहां रहा है उनसा में मैक्सिमम तरीके से आपका मैगनेटीज यह सब पूछा जाता है और बहुत ही अच्छे तरीके से आपको हने एक कोशन का सीरेल वाइस तरीके से मैं आपको वहां पर प्रवाइट करूंगा आपके लिए अल्टिमेटली बेनिफीचल होगा तो कल से मैं एल जीरो जीरो वहां पर शेडूल करके रखा है और जीरो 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 जो है वह आपका क्या करने वाला है यह बेसिक इंट्रॉडक्शन है और उससे रिलेटेड क्या क्या चीज़ें किस तरीके से चलेंगी वो करना मत भूलेगा और फिर हम बहुत इंपोर्टेंट होने वाला है आपने शेयर करवा दिया हाँ हाँ मैंने शेयर करवा दिया ओके चालू किया और वैसे भी कल की पीडिया पालेडिवन यह से ओके स्टार्ट करते हैं आज का सेशन इस टेलिग्राम चैनल जो बच्चे नह करना चाहते हैं तो पूछ सकते हैं टेलिग्राम के थूओं लिए ओके वाट्सप आले यहीं से नंबर मिल भी क्या हो तो वाट्सप पे रिप्लाइड नहीं करते हैं बिल्कुल भी तो में लिए आपका टेलिग्राम पर यह और दिस आजैनिक लर्निंग एप में बहुत सार कि यह गए सब्सक्राइब यहां करें चाहिए सब्सक्राइब करने कि इस संतले मतरा क्लास में सब्सक्राइब करें है जैनिक सब्सक्राइब होगा कुछ ऐसे ग्लिच होंगे तो मुझे नहीं बता कि मेरे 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 में क्या पता टैग वह है मिस्प्लेस हो गए होंगे इस करण होता है वह बहुत फरक पड़ता है ठीक है अच्छा इसका ठीक है मैं समझ गया कि सियारो का चैप्टर है तो तु है चलिए चल बहुत बढ़ी है बाइए बागि सब्सक्राइब बदाओ मुझे बने में रीजन गॉझे करण हम क्या बոब से हैं कि एक मोस्त focal को थिर्क उसमें की इसका रिजन नहीं बता इसका कोई भी आप इंस्टूमेंट लेते होना है अच्छा कल एक चीज बताओ कल का कैसा लगा लेक्षर कल अच्छा लगा आप लोगों को लेक्षर हैं कल जो सियार टी और सियारू से रिलेटर में जित्ती भी चीज बताई दिमागे खुछ चीज है आई आई होंगी बहुत अलग करती है मैं ली और जब इनपुट के इंपुट बात करते हैं आग्टटोल सिस्टम में देखते हैं बहुत सारीальную होती है जब यह instrumentation की बात होती है तो input impedance होता है यहां पर आपको input impedance क्या मिलता है and यह कोई मुझे कितना input impedance मिलते है इसका जो input impedance है input impedance अच्छे समझा करो ऐसी चीज़ें है बहुत important होती है इसकी जो input impedance है it is approximately one-me क्यांने का मतलब यह मतलब है आनिसरली कहीं पर ऑन्न करेंचे गा हमिप मतलब मतलब आप एद टो आपकी क्या हिए तो हाई Inspector Junkas का यही मतलब होता है कि यहांने कि वो लोडिंग एफेक्ट को क्या कर देता है यह समझ में आता है ने सब करके वो बता देता है कि इतना वोल्टेज हुआ और वोल्टमेटर में यहां पर शो कर देता है तो इसलिए क्या बोला जाता है कि यह है कि यहां पर दिक्कत आती है मीटर के लगा है रीडिंग को पैचारने के लिए अधा बच्चों कि ओके वक्चों कि ओके ओके अधा बच्चों यहां तक लिए दीपक भाई बेस्ट क्लिए नेक्स कोशन प्रीज हां बस करते हैं ठीक है तो यह चीज़ है में यह इंपोर्टन चीज होती है ओके यहां तक करेंगे चलो यह कोशन नंबर टू कोशन नंबर टू दस यारो इंदा टाइम बेस जन्रेटर कल की बात होगी ते यहां पर वही वह करना आज थोड़ा सा पीडियफ में लोचा हो गया मेरे से ठीक है कॉपी पेस्ट करते वक्ते जल्दी बाजिए मोल्टे सीदे हो गए थे तो कोई दिक्कत करते हैं यहां पर हम बात करते हैं इनसी आरो दाइम बेस जनरेटर इन्हीं में दोनों में से ऑप्शन आंसर है दस अप्लाई रैंप वोल्टेश कल यह तुमको डाइग्राम रट गया होगा ने दिमांग में तो चुटकी भर में तुम आंसर दे सकते हो इसका चुटकी बर आ रहा है तो मैं दो मिनट में याद भी दिला देता हूं कि कल ही चीज़ पढ़ाई हुई है और बहुत अच्छे से मैंने डाइग्राम इंक्लूट किया था मैंने बोला था ने एक साथ कंबाइन करके बहुत साथ चीज़ दूँगा तो इस इस दाइम बेस जनेरेटर यह है दिग्या ठीक है और होरीजोंटल एंप्लिफायर के लिए यूज होता है एक चीज़ के लिए और कल के कोशन प्लस हाथ के कोशन कंबाइन करके मैं आपको दे दूँगा यहां से क्या हुआ हुआ था टाइम बेर जनेरेटर सप्लाई दर रैंप बोल्टेज यह सॉर्ट ठीक है और आप बोलोगे यहां पर सॉर्ट तूथ सॉर्ट ठीक है तो वह क्या प्रोवाइट करेगा था होरीजोंटल डिफ्लेक्टिंग प्लेट को प्रोवाइट करता है जो कल हमने देखा था कोशन नंबर थ्री कोशन नंबर थ्री जल्दी से मुझे आंसर बताई वोट इंपोर्टेंट कोशन है क्योंकि जनरली हम सरस सी यारों की जो डाइग्राम देखते नहीं वहां पर एस्टेक मैटेसम नहीं मिलता है ऐस्टेकमेटेसम एक तरीके का एक नया अम लब आप कह सकते हो एडिशनल काम करते है डी बोल रहे हैं देखा डी बोल रहे है ताइम ड बोलो डी इस पर्फेक्ट ली रॉंग अब बोलो है अब को गया दो बच्छे हैं कि देट इसी लिए किया रहे हैं अब एस्टिंगमेटिज्म देखिए क्या होता है कि नहीं चीज़ सीर्के जाओगे फिर तो आज कि सर्स्यारों का पढ़ा दिया कली बेटा हुआ कल कल की क्लाज हुए ने उसमें स्यारों बहुत अच्छे तरीके से कंप्लीट हुआ हो जिसने नहीं किया है वह प्ली जाके वाच कर लिजगा अब एस्टिंगमेटिजम क्या होता है अच्छा मुझे यह बताई कंट्रोल कल पता है हमने कैसे किया था इलेक्ट्रों गन निकला था थोड़ा सानिम देखते जाएंगे स्यारों बहुत कंफ्यूजिंग होता यह चोटी-चोटी चीज़ों के बारे में नहीं पता है तो मैंने कल आपको यह बताए था कि यहां से उलेक्ट्रों के थोड़ेक्ट्राट्ट्रों के थू इलेक्ट्रों गन के थूए थोड़्च निकलते हैं क். और यह बैने यह ग्रेड्रों करता था assol rating ननोड जो फोकिसिंग अनोड है उसी का ही काम ये करता है तो फोकिसिंग जलगता है एलेक्ट्रॉण को एक परिकुलर दिशा में लो क्या करता है इसको फोकस करने की कोशित करता है सिङ कि एडिशनल डाइप का आपको देखने को मिलता है समझ में आया क्या बोला एडिसनल को बताईए शॉर्ट मैं सर्थ प्लीज हाँ हाँ मैं वही बता रहो मेरे दियर तेक है मैं सब लिखके बता रहूं का है टेंचन ले रहा हुआ आपके नाओ एक्चुली क्या होता है जैसे हम ऐसे बात करते हैं ठीक है ओके अरे यारे कल किस टाइप गराम बना था एक मिनट में डियाग्राम सब्सक्राइब कर देता हैं ओके और ये आप यह दिखो में जब यहां से डिव्ए डिफलेक्शन और होता है मतलब और वडिकल डिफलेक्चिंग लेट पाथ जादा बड़ा हो जाता है एक इसके बड़ते आते हैं यह जो यहांसे ना आगे डिफलेक्ट होके जाते हैं जैसा टिफ्लेक्टिंट प्लेट के आगे हैं तो इनके पात है पात में आ जाता है मालो आप एक तो सिधा रासता हो गया ठीक है और एक रास्ता ऑगया कि जो ठीक है थोडा सेने ऐसा डाइगोनली जालवा ठीक है एलेक्ट्रॉन कफ एलेक्ट्रॉन फ्लो पाथ आप बोल दिए ऐसा बोल दिए एलेक्ट्रॉन अलग अलग तरीके से बताया जाता है बुक्स में हने पर है मतलब इलेक्ट्रॉन फ्लो पाथ से रिलेटर तो इलेक्ट्रॉन फ्लो पाथ ठीक है डिफरेंट रहता है डिफरे करने के कारण इस एस करने के कारण इस एस्टिघमेटिजम का यूज करने के कारण same focus आपको पूरी screen के दोरान मिलेगा same focus आपको पूरी screen के दोरान मिलेगा मतलब कहने का मतलब this is a screen तो आपको हर जगह आपको same focus देखने को मिलेगा and जिसके कारण clarity आपकी बढ़ जाती है and this is called the astigmatism otherwise क्या देखा जाता है सेंटर पर ज्यादा आपको कई बार focus मिलता है और एजस पर आपको कम देखने को मिलता है और इस इसके थ्रू हम क्या करते हैं focusing को improve करते हैं and that is additional focus control आपका बोला जाता है आई विश कि इतनी सारी चीज़े आपको clear हो गए होंगी जल्दी से मुझे ट्रिक नमबर पूर बताईय क्लियर है लग रहा है स्टिक मैं एफैंगे देखो फिर एस्टिक य पायर पैसे दो पर बोला ही जा रहे है ज्या हो गया क्योंट्य आप ज़िए अब लिए अब ब्रकेता बोला क्या कहते हो डिले लाइन is essential in the zero CRO to ensure that the vertical signal starts after the retrace period sweep signal the sweep reaches to the horizontal plates before the desired signal and initial part of the signal to be observed is not lost or all of the box that this is what I am DDDD okay okay all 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 yes sir please help private job कर लो यह यूपी पीए सेल टीजी टू की त्यारी का आपके उपर कॉल है ठेकर आपकी कंडिशन्स हैं किस तरीके से और मैं यहाँ पर सज्जेस्टी कर सकता हो यह आपने त्यारी करके रखे दो टीजी टू के लिए ट्राइब करने में कुछ नहीं जाता आप टालना पड़ेगा यह आपको लग रहा है कि यह जो अभी पेपर गया है वह आपका अच्छा नहीं गया तो दूसरे के लिए आपको और मेहनत से करना पड़ेगा और वह आपका कॉल होगा ठीक है और बिलकुल फोकस हो क्या 100% एफल डाल के करी हो जाता है ठीक है इसली हो जाता है तो टेंशन मत लीजिए प्राइब के लिए यदि आपकी घर की स्थी काई बार होती है हम बच्चों की घर की स्थी के अकॉर्डिंग लिए हम को रुक करना पड़ता है तो वह आपको थोड़ा बैट के सोचना पड़ेगा उसके लिए ओके बट आप ट्राइक कर सक कि पहला ओगे लेक्त्रो इंट्रोर्टीक्र डिफ्लेक्शन टाइप सी आटी था स्मॉल इपलेक्शं मेशर्मेंट अदेसें आंब देस स्क्रीम लार्ज डिफलेक्शन तुकर दा एंटार्री स्क्रीन सो जल्दी से मत बढ़ें बतें अचिए जल्दी से तो आपका वो आपका ही सोचना पड़ेगा आपको ही वह समच्या का निदान करना पड़ा है सोचिए बैठी एक दो दिन के लिए और देखिए कि अंप्रिंटेड हैं सिलेबस का क्या कोई पता नहीं जैसे कवर करें हाँ यह तो है यह थोड़ी दिख्कत है पर ठीक है हम अपने एंट से ट्राइब करेंगे कि ज्यादा ज्यादा चीज आपको प्रोवाइट कर से कि वह ज्यादा बेटर रहेगा ठीक है चलिए क्या है कोशन नमबर 5 कोशन नमबर 5 क्या बोल रहे है इस डिए तो मेग्ड अग्यूरेट मेसरमेंट किक है और दो वोल्टेज उसिए अरो विच्वन फॉलिंग इटम शूद बी तकन इंट रिचन उप्राइशन सो अपना चीज अब देखिए और देखिए और देखिए लेक्रोष्ट सब्सक्राइब देखिए और वैसे भी इस चीज़ का नहीं नहीं पढ़ाया है क्योंकि मैं शॉर्ट त्योरी सेशन चल रहा है पर ऐसे लोजिकली नहीं हमेशा याद रखा हो कि कभी वोल्टेज की बात करते हैं इलेक्ट्रोस्टेटिक पोर्शन आता है जहां पर हम वोल् सब्सक्राइब करते हैं तो यह गलत हो गया ठीक है तो यह आपको एकुरेट चाहिए एस कंपेर तो दिस ट्रॉक्रोस्टेटिक डिफ्लेक्शन इस गुट इस स्मॉल दिफ्लेक्शन मेजर्मेंट अधर सेंटर ऑफ दे स्क्रीन ठीक है लाज डिफ्लेक्शन तू कवर दा इंटायर इस्क्रीन ठीक है बिल्कुछ सही है डिस इस इदा लार्ज डिफ्लेक्शन चाहिए तो यहां तक जाएगा इसको ज़्यादा पुश्किया ज्यादा डिफ्लेक्शन दिया तो यहां तक जाएगा समझ मारी चीज़ें लॉजिक से थोड़ा याद रखो कल बाकी च कर सकते हैं यहां तक क्लियर हुआ चलिए सो मूग करते हैं कोशन नंबर 6 की तरफ कोशन नंबर 6 की तरफ अब वो चीज़ आ रही है जो एक्चुली आपको एक्जामिनेशन में बहुत ज्यादा पूची जाते पूची जाते लिए लिए आज हम बात करेंगे अब क्लियर है यहां तक क्लेर्टी मिल रही है ठीक है यह ओप्शन के लिए बहुता है तरह से ग्राफिकल टूल है जिसके थू हम फेज शिफ्ट निकालते हैं और एक और फ्रिक्वेंसी की बात करते हैं तो यहां पर phase shift दिया है, इसलिए phase shift की बात करते हैं, एक और दूसरी कौन सी चीज है, that is a plus frequency, हम frequency से related भी क्या करते हैं, बात करते हैं, frequency से related भी बात करते हैं, समझ में आए बच्छों, phase shift and frequency दोनों याद रखना है, क्योंकि यहां पर phase shift ही दिया था, तो phase shift is right answer, पर मान लीजे बताई टोड़ा सबक्राइए है तो इसली कर सकते हैं तो बीना निसाजस और कर डालोगे इसकी क्वेश जुरुत नहीं पढ़ती है जल्द इसे मुझे आंसर दे के बताईए what और शुर्ट बिदा करेक्ट आंसर क्यों यह बोल रहा है कि वन साइकल ऑफ देस्क्वाइर वेव सिगनल अब्जट ओन्द ऑसे लिसको फॉंट वी ऑक्यूपाइश सेंटीमेटर वह एक जैसे माल सकते हो कि कोई वेव पॉन है तो उसका सिक्स सेंटीमेटर का यह दिख रहा ह सकता हूं आसर टाइम पीरिट की बाद कर सकते हैं क्यों नहीं कर सकते हैं प्रवाइब की गया कि मैं ग्राफ लिया जैसे आप कभी अकॉलेजंग और स्कूल्स में ग्राफ नहीं घ्रॉ करते थे 10 सेंटीमेटर इसफॉरड डू इतना खांचा रहना इतना ब्लॉक ऐसे करते पर वैसे ही है यहां पर कुछ सेटिंग की गई है यहां पर कुछ उसका नोटिशन प्रोवाइड किया गया तो टाइम पीरिट जो होगा मुझे आप खुद बता सकते हैं कि यह जो का यह जो स्केल सेटिंग है वो कितनी है 30 10.ìnëअometer से मोल्टिपलाई कर दो संटिव необходимо मिटर कर गया तो चैथा 1 klein to माइक्रोस कंड़ हो जायगा समय श् sports बहुत करते हैं तो टाइम पीडिट के डिवालबत थे टांश की ठीडिट टर से हो सब्सक्राइब करने नंबर का मत करवा लेना तुम हजाग मजाग मस्ति करो हमको कोई दिख कर नहीं है पर मैं यह कहूंगा की आंसर गलत मत दिया आंसर देते बाद कंसंट्रीट हो जाए करो बागी कितनी भी बकैती करन्यों करो ठीक है ना मैं वैसे देख रहा था तुम लेप्टॉप चालू नहीं और मैं यहां देख रहा हूं कि बकैती बकैती मारे जा रहा एक लड़का पकड़ा भी था दी ऑप्शन 55.00 मुझे चेक करने तो मुझे आइडिया नहीं है कैलकुलेटीव है तो मुझे आ तो मुझे कैलकुलेट करना पड़ेगा यह दो मिनेट को मैं इसका अंसर चेक कर लेता हूं कोशन नमबर सेवन का 5.55 5.55 और यहां पे थोड़ा साइफ है पर आपका नमबर गवा सकता है इसलिए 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 कंसेंट्रेट होना है बी ऑप्शन एब चेक करिए न प्लीज सुदर्शान वेबबब जी गुड़ इवनिग मेर है जल्दी से जल्दी से बताओ कि लिए यहां तक है कि लो चैनि को में को सामश नमबर ये अभी यह लिसाज़ भराउ इस सट्यृत है क्लोस दिसा ज़क्तरन और शोन हो कि ऑन चाना कैट्ग लें इस्टेशनरी लिसाजस पैटर्न ऑन दो और सिलो इंपूर्ट ऑपको बोला है दो कभी भी हम लिसाजस पैटर्न की बात करते हैं तो लिसाजस पैटर्न जो होता है वह एक्टुली आपका एक ग्राफिकल वे और उसके तुरू हम फ्रिक्वेंसी फाइन कर सकते हैं वो फेज डिफरेंस फाइन कर सकते हैं ठीक है अब उसकी थिओरी क्या है वो तो अभी नहीं बात करेंगे बट उसका तरीका क्या है वो डारेक्ली में थोड़ शॉट मैं आपको बताता हूं लिसाजस पैटर्न यह कहता है कि एफ वाई फ्रिक्वेंसी है एक्स डारेक्शन में कितनी फ्रिक्वेंसी है वो बोल रहा है ठीक है क्लियर है तो क्या बोला है क्या बोला कि फ्रिक्वेंसी ऑफ द वर्टिकल इंपूट की कितनी फ्रिक्वेंसी और होर्जोंटल की कितनी फ्रिक्वेंसी वह होता है आपका उल्टा जा देखिए जैसे कोई भी करव बनता है लिट एक इस ठीक है कोई भी करव ना लेट इस से कि इस से इस इंपल सरकर ठीक है बीज आधर से अरे वाली लूबी देखिए तुम लोगों कौन सा अरे वो टेंजन अर्मल था यह वासेपूर टूम है जो उसके दो लॉंडे होते हैं फिर बाद में क्या करते हैं रखते हैं लिव टेंज़ेंगें टेंजीनिसी इस बहुता है एक तो फूरी चीज़ निकलती है वहां से ठी और ने नेक्स डाइग्राम में देखेंगे अब कोश्चिन में केवल वर्टिकल पूछा मतलब आपको यह पूछा है अब यह देखिए एफ वाइज गुल टो किता होगा ऑजूंटल टेंजेंसी इसके तीन होरिजूंटल टेंजेंसी जैंसो ट्री डिवाइद वाइड़ यहां से टेंजेंसी निकाला जाता है तो चल जाएगा तो चली थोड़ा समय इसको कर देता हूं क्या कर देते हैं आंसर क्या होगा वो तह हम देखेंगे पहले हम समझ लेते हैं क्या कहना चारा है आज स्क्रीन पैटर्न ऑस लोग्राव मतलब जो इसको अशुकर रहा है इस उप्टेंड वेंदा साइन वेव इंपूट ऑफ यह लुटिकल इंपूट उटिक है साइन वेव है कोई अनों फ्रिवेंशी की हम्हें उसकी फ्रिक्वेंशी नहीं पता है कि वह तू ओमेगा है मतलब ओमेगा इन दसेंस के तू पाई एफ हो गया तो तू ओमेगा है थ्री ओमेगा है क्या है हमको नहीं पता उससे फ्रिक्वेंसी से लड़ इस कनेक्टेड वर्टिकल इंपूट में कनेक्ट किये गए और आप दे सेम ताइम देखें 600 Hertz साइंबे वोल्टेश इस कनेक्टेड व्होरी इन पूर्ट टर्मिनल इतने हर्ट का यह आपको लगाया गाया मतलब यह नोन फ्रिक्वेंसी ओगे और सिरो वह वाट इस दा वैल्यू अनन फ्रिक्वेंसी की वैल्यू क्या है वाट इस अवैल्यू अनन फ्रिक्वे वाटिकल टेंजेंसी समझ में आरहा बच्वों और जोंट टेंजेंसी और वाटिकल टेंजेंसी अब हमें एफवाई की वैल्यू निकालनी है ठीक है फ्रिक्वेंसी डैट इस अननोन च्छाटी हमको क्या है साइन वेव हमने वर्टिकल इनपूट में लगा ध्यान से सुनत इस अनों यह बन जाता है हमारा अनोन बन जाता समझ में अन्यक्ति शीख है ठीक है है अम में आशनोंतल टेंजेंसी बताए था कई बार इस चीज़ को पहचाने एक तो यह तरीका होता है और एक ऐसे ऑसे करके दिख्ट देती है फर यहां कहीन पे भी जहां पर मैक्सिम हमको मिल रहे हैं और है उत क्या किलाएंगगी और होरिजॉन्तर टेंजेंसिस्के निफिर इसी तरीके से एक सिंपल तरीके से आप क्या करो एक वर्टिकल लाइन खीज दो ठीक है और वर्टिकल लाइन खीज दियुए ऐसे ग्रीन Ronald लाइन खीज दो जहां पर maximum points आपको Okro Door looks and so this is one possibility जहां पर हो सकते है वन है तू है तू है थ्री है फर है फाइफ है और six and divided by six कर दिया, जब आप देखोगे तो this is 2 and this is 3 और f y की value निखालोगे तो fx किता है 600 2 divided by 3 3 से यह गया 200 और यह किता बन गया 400 हर्ट्स आपकी value मिलगे तो जो unknown frequency थी उसकी value किती हो चुकी है 400 हर्ट्स हो चुकी है प्लीज ट्राइट वंडर्स हो चुकी है ऐसे यह सही बोला आपने ऐसे इजी हो जाता है ठीक है अधर्वाइस एक्षुरी वह टेंजेंसी जब हम बात करते हैं दूसा भी तरीका होता है मती जानो अभी क्योंकि उतनी थेओरी मैंने आपको उसमें पढ़ाई निए शौर्ट थेचन है ठीक है अब वापस बोल रहा हूं ए कोशन नो थेओरी 20 कोशन से अप्रॉप्स डेली के होने वाले और बहुत ही मसेदार ठीक है तो हल्ट थेओरी कंप्लीट होगी ठीक है थोड़ा पढ़ क्या नहीं है क्लियर नहीं इतनी चीज़े क्लियर होगी बच्चों एक्साइडमेंट फुल है ठीक है चलिए अब कोश पर टांड्यूसर नहीं पढ़ाओगे और टांड्यूसर पढ़ाएंगे सैटरडे संडे को हमारा यह रहेगा केबल और इलेक्रिकल मटेरियर मंदे से फिर वापस हम ट्रांड्यूसर स्याद हैंगे है कि मतलब मंदे टूफ्राइडे मंदे टू थर्स डे हम मेजरमेंट तो यहां पर वापस लिख देता हूं लेने वाले हैं मेजरमेंट रहने वाले और फ्राइडे एंड संडे यह तीन दिन हमारे क्या रहने वाले रहने वाले अब वह आपके उपर है कितना यूटिलाइज कर सकते उन सेशन को कि क्योंकि बाद में उनको वह बहुत सरी कोशन नहीं होगी ठेक है जरूर अटेंड करिएगा प्लीज ठेक है मुँण अ अव सब्सक्राइब को गंद ये प्लोष एन्सान में बड़र है है मनलत तुम को दुनिया में और कोई जगह नहीं मिल रही है अपने इसकी फेलाने Ketaly फेंशक्राइब अब तुमको ब्लॉक करें बेज़ती की साथ जाओ गे या खुदी चले जाओ इज्जत उठाके ठीक है वेब साइड है क्या गंदगी भेला रहा है सालों पर लेता हूं चले इसकी होरिजॉन्टर टेंजिंसी देखते हैं बहुत असान है यह एक्स फिगर की बाद करते हैं तो यहां से देखिए इस वाले फिगर में एक दो तीन चार पांच और यह हो गया तो six divided by किता होगे six divided by अब वो वर्टिकल ले लेते हैं होर्जॉन्तर डिवैड़ेड़ बाइट गरिकल है तो अब फोर शिक्स दिवाइड बाइफ और इस एटरी वाइट वाइट अब इसमें देखिए किता होगा ठीक है यह थोड़ा सा ऐसे जाएगा आप ऐसे समाली नहीं अब होर्जॉन्तर टेंज थ्रीवाइटू तो यह ब्लॉग कर दो ठीक है यह एड़र्टीजमेंट करने आए जिंदगी इन्हों ने अपनी भरबाद कर दी है जिंदगी इन्हों ने अपनी खुद की बर्बाद कर चुके हैं अब यह सोच रहे हैं उससे तो कुछ हुआ नहीं तो यहां से पैसे कमा जा हैं है विक्षिट के साल चले नहीं तो बहुत लती आंगे तुम लों को पता है है तो तो नलों प्λαेसं कं यहां की तो तो फूट लोग टो हैं और क्या है एस दो सब्सक्राइब कॉस्याल के ठोटों सुटना से पूइप सीक का सभ्राट को ड़े को इस्ně सबस्क्याइब क् सब्सक्राइब करता था कौन से सेशन में करता था याद नहीं आ रहा है जल्दी से बताइब अब यह ने पहली बात तो यह चीज है कि पहली बात यह है कि बटा यह नहीं उल्टा सीदा जो लगा रहे है एकवा डॉग फ्लान दिखान ठीक है डिए सीचियल बैच आहां यह नाम तो याद रहता है छोटी बात नहीं है नाम याद रहना ठीक है क्योंकि वह सेशन ज्यादा हो एक नॉमल तरीके से चले थे अपने भी नॉम याद यह सी स्टूटिंगं यह सी स्टूट्ट अब लोग कहप नाम पहसान लें यह दाश कितनी तेज है डेखो यह भी बिबी बोल रहा है ओक चलिए देखते हैं क्या होता है पहली बात तो क्या बोल रहा है पहले अच्छी से पढ़ते हैं ठीक है फिर हम आगी बात कहते हैं the grid on the display screen on the oscilloscope that comprises the horizontal and the vertical axis used to visually waveform the parameters is called यह पूरी actually definition ही किसकी है ग्रेटीक ग्रेटी क्योल कि है ठीक है कली मैं बताया था ग्रेटीकुल एक बच्चा आज के लिए तो मैं आज बता देता हूं कुछ नहीं है मतलब आप ऐसा कह सकते हो कि जो screen होगी नहीं उस पर ऐसे लाइन टाइप की होगी यह दिखते नहीं हो जो राइफल वाली वह जो हम गेम देखते आज होगे तो राइफल में ऐसे बिल्कुँ फोकस करने के लिए वह जूम करते हैं ठीक है वैसा ही यहां पर ठीक है तो एक तो फोरिजोंटल एकसिस होती है और एक वर्टिकल एकसिस होती है यहां पर माली जिए कोई व होर्म आगी तो पोलते हैं तो कुल मिला कि यह क्या करता है डिस्प्लेय पे होर्जूंटल एंड वर्टिकल एक्सस बनाता है और यह क्या सब्सक्राइब पे ग्रीट्स आपको देखने को मिलते हैं ठीक है एंड विछ दो वेवाइव यह क्या शोकता है वेवाइव शोकता है सो दिस इस लांसर भी तो यह याद रखने इसके डेफिशन ही यह यह इसमें और कुछ नहीं लिखाया जाते ही यही डफिनिशन ही लिखाया जाते हो वही कोशन के मांदेन से पूचे गई तो कोशन नमबर 11 इस दन जाँ कोशन नमबर 12 ईस ओमबक प्लीज डोंट अंसर अंसर इंथ कमेंट ठीक है अंसर इंकमेंट डिकर मैं भी देखना है आपका कोशन नमबर 12 है कोशन नमबर 12 ईके आप आंसर बताई एं जो भी बच्छे वांच कर छोटा सा सेशन तर्ष ना कि अ कृटम हो गया चोटा बहुत सेशन था आज मेरे को इतना समय नहीं मिल पाया था बट ठीक है मैं आया मैं ऐसा नहीं कि क्लास केंसल नहीं करनी थी मुझे और मैं आया हो बिल्कुल आप लोगों के लिए जित्ते भी थोड़े बहुत हैं आगे और भी कोशन एक्स्टर करके आपको करा दूँ किया करने वाले हैं और उसमें बहुत सारी चीज आम जानेंगे कोशांस के थूवं पे थियूरी करेंगे से चाथम या जाएंगे ने कल गये इसा नहीं है तुम लोगों में से साले वाई के बेज़दी करता है तो चलिए सो इस हम करते हैंने कंटिन्यू करते हैं और बहुत मज़ा आएगा थोड़ी चीज़ें जो रटने वाली होंगे उनको अलग अलग तरीके से रटेंगे समझने वाली उनको अलग अलग तरीके से दिमाग में बठाएंगे और मस्त तरीके से लेक्रिकल मटीरियल्स करेंगे कि बॉड़ी आपकी बन नहीं रही है क्या कह सकते हैं साले जली पर नमक मत चुड़क है ठीक है सो दोस्तों कल मिलते हैं ध्यान रखिएगा हाँ एक चीज और की जो चक्दे आडवांस जो हमारा एक सर्प्राइजिंग आप एक सर्प्राइजिंग एलिमेंट या जो जैनिक से आने वाले क्योंकि इस पर कुछ कमेंट नहीं करना चाहता है क्योंकि बहुत एक अच्छा सर्प्राइज है जो आप लोगों के लिए शायद बेनिविशल हो सकता है क्योंकि आपके बहुत सारे सपने उससे पूरे हो सकते हैं छुट मना बड़ी बात कर दी है और है भी क्योंकि इससे आपको फाइदा बहुत होने वाले क्योंकि आप जितने भी बच्छे एक्जामनेशन की प्रिपेशन कर रहे हैं उनको थोड़ा अलग वे में कुछ चीज मिलने वाली है ठीक है तो रेडी रहिएगा बहुत प्लान की प्लानिंग की गई है उससे उ दोस्तों अब आप स्मार्ट एंफिट हो अरे थैंक्यू सो मच इसमार्ट एंफिट इता बोल दिये वहां कोई बोलता ही नहीं आज कर अभी तो आपका यह है आपको बताय जाएगा उसमें जो भी चीज आपको वहां पर बताई जाएगी ठीक है इससे रिलेटर में कुछ भी नहीं बोलना चालू करते तो वह सर्प्राइज ही खतम हो जाएगा ठीक है चलो मिलते हैं फिर कल के सेशन में रेडी रहिएगा पांस बजे कल तयार रहिएगा इलेक्रिकल मटीरियल्स हम पढ़ने वाले थैंक्यू सो मच बबाए टेक क्या लॉट्स ओक लाव ठीक है औ और प्रिपेर करते रहिए तैयारी करते रहिए मिलते हैं फिर कल के सेशन में बबाए